नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं शुभी आपके साथ। बिहार विधानसभा चुनाव तो खत्म हो गए और नई सरकार का गठन भी हो गया, लेकिन तमाम पार्टियों की तरफ से अपनी अपनी समीक्षा की जा रही है कि आखिर उन्हें हार का सामना क्यों करना पड़ा। लेकिन इन सब के बीच अगर हम कांग्रेस की बात करें तो उनका प्रदर्शन इस बार काफी खराब रहा, जिसको लेकर पार्टी के तमाम जो वरिष्ठ नेता हैं उनकी तरफ से लेटर्स भेजे गए। ये भी कहा गया कि इस तरीके का पार्टी का प्रदर्शन क्यों रहा है, कई सारे सवाल भी पूछे गए। हाल ही में राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक कांग्रेस की तरफ से आयोजित की गई थी। नए प्रभारी यानी कि भक्त चरणदास यहां पर आए और तमाम तरीके से समीक्षा भी की, लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस अब जो है उसकी स्थिति क्षेत्रीय दल से भी ज्यादा खराब होती दिखाई दे रही है। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं ये आपको बताते हैं विस्तार में। बिहार विधानसभा चुनाव में कांग्रेस का प्रदर्शन काफी खराब रहा। खराब प्रदर्शन को लेकर पार्टी के अंदर लेटर बम भी फोड़े गए। चुनाव परिणाम के बाद कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल सहित कई नेताओं ने प्रदर्शन को लेकर सवाल खड़े किए। कांग्रेस पार्टी की कार्यशैली को लेकर अंदर बाहर चर्चाओं का दौर भी शुरू हो गया। इसी बीच कांग्रेस आलाकमान ने दिग्गज कांग्रेसी भक्त चरणदास को Bihar Congress का प्रभारी नियुक्त किया। दास ने पहली ही बैठक में Bihar Congress की गुटबाजी का लाइव टेलीकास्ट अपनी आंखों से देखा। भक्त चरणदास की मौजूदगी में कांग्रेसी कार्यकर्ताओं के बीच जमकर हाथापाई हुई और कुर्सियां तक चली। इतना ही नहीं, बिहार विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के सिंबल पर चुनाव लड़ने वाले ज्यादातर प्रत्याशी भी पार्टी मीटिंग से गायब रहे। ऐसे में सवाल उठता है कि बिहार में कांग्रेस के दिन अब कब बहुरेंगे। Bihar Congress का प्रभारी बनने के बाद पहली बार भक्त चरणदास अपनी तीन दिवसीय बिहार यात्रा पर जब patna पहुंचे तो उन्हें अपनी पहली ही बैठक में कांग्रेस के अंदर चल रही गुटबाजी और अंतरकलह का पता चल गया। कांग्रेस नेता संजीव टोनी ने दास के सामने जमकर हंगामा किया। दास ने पार्टी के सभी छोटे बड़े नेताओं को मीटिंग में बुलाया था। इस मीटिंग में तकरीबन सभी लोग आए, लेकिन हाल ही में चुनाव लड़ने वाले इक्यावन प्रत्याशियों में ज्यादातर प्रत्याशी गायब रहे। पार्टी का सिंबल हासिल करने के लिए जो प्रत्याशी patna से दिल्ली दौड़ लगाते थे, वही प्रत्याशी दास के तीन दिन patna ठहरने के बाद भी उनसे नहीं मिल सके। हारे हुए इक्यावन प्रत्याशियों में से ज्यादातर प्रत्याशी भक्त चरणदास के पास बुलाने पर मीटिंग में नहीं आए। क्या बिहार में कांग्रेस को अब लोग विकल्प ही नहीं मानते? बिहार में आने वाले दिनों में पंचायत चुनाव होने हैं। पंचायत चुनाव में भी जहां दूसरी पार्टियां रणनीति बनाने में लग गई है, वहीं कांग्रेस पार्टी को इसको लेकर कोई ठोस रणनीति का अभाव है। बीते विधानसभा चुनाव में पार्टी ने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया।
इसके पीछे के कारण लोगों को अब पार्टी प्रभावी विकल्प के तौर पर नजर नहीं आती है। कांग्रेस पार्टी भी इसको समझने को तैयार नहीं है। कांग्रेस से जुड़े लोगों को कहना है कि चुनाव के वक्त दूसरे पार्टी के नेता टिकट लेने जरूर आ जाते हैं, लेकिन जैसे ही जीतते हैं तो मोल भाव करने लगते हैं। जो प्रत्याशी चुनाव हार जाते हैं वह अगले चुनाव तक किसी दूसरी पार्टी का ठिकाना तलाशने में लगा देते हैं। जब Bihar Congress के प्रदेश अध्यक्ष Madan Mohan Jha से मीडिया ने सवाल किया कि कांग्रेस पार्टी पिछले 35 सालों से आत्ममंथन क्यों नहीं कर रही, जिस पर झा ने कहा कि संगठनात्मक तौर से पार्टी लगातार आगे बढ़ रही है। हम ये भी जान रहे हैं कि गलती कहाँ हुई और आगे इसमें कैसे सुधार होगा। बीते दिनों जो घटना घटी है उस पर हम दो तीन नेताओं पर कार्रवाई की सिफारिश कर रहे हैं। अगर ये लोग पार्टी में हैं तो उनको निकाला जाएगा और अगर पार्टी में नहीं हैं तो फिर उनसे हमारा कोई लेना देना ही नहीं है। हमारे कांग्रेस प्रभारी ने सख्त लहजे में कहा है कि पार्टी में अनुशासन पहली प्राथमिकता है और हम लोग भी उसी पर अमल करेंगे। बिहार के सभी नौ प्रमंडलों में कांग्रेस प्रभारी की यात्रा होने वाली है। भागलपुर से इसकी शुरुआत होगी। हम लोग बिहार के बेहतर भविष्य के लिए कांग्रेस पार्टी को मजबूत कर रहे हैं। तो फिलहाल अगर बिहार में कांग्रेस की बात करें तो स्थिति ठीक नहीं है, लेकिन आने वाले समय के लिए पार्टी पूरी तरीके से रणनीति बना रही है, तैयारी कर रही है। हालांकि दूसरी पार्टी के मुकाबले कांग्रेस थोड़ी कमजोर है और कहा तो ये भी जा रहा है कि क्या बिहार में उनका अस्तित्व ही खत्म हो गया है। जिस तरीके से चुनाव परिणाम आए हैं, ऐसे में कांग्रेस को अपनी समीक्षा करना बेहद जरूरी है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।